Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको V shape overlap collar neck बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये कुर्ते की cutting करके रखी हुई है और इसका जो शोल्डर है वो मैंने साढ़े सात इंच का रखा है और इसकी जो आर्म होल लेंथ है वो भी मैंने साढ़े सात इंच की ही रखी है। कॉलर नेक के अकॉर्डिंग ही आपको शोल्डर और नेक कट करना है। तो सबसे पहले हम गले की चौड़ाई के लिए चार इंच पर निशान लगाएंगे। गले की चौड़ाई हमें तीन इंच की रखनी है तो एक इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे और चार इंच पर निशान लगाएंगे। और गले की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े आठ इंच पर निशान लगाना है। तो साढ़े सात इंच का हमारा गले की लंबाई रेडी होगी और एक इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है। तो इस तरह से मैंने साढ़े आठ इंच पर निशान लगाया है। तो एक इंच का हम इसमें पट्टी यानी कि कॉलर बनाएंगे। अभी जहाँ तक भी आपको पट्टी लगानी है वहाँ तक आप निशान लगा सकते हैं। तो मैं पंद्रह इंच की पट्टी लगाने वाली हूँ, तो उसमें भी हमें एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो मैंने सोलह इंच पर निशान लगाया है और जहाँ पर हमने गले की लंबाई के लिए निशान लगाया है उसके नीचे हमें साढ़े आठ या फिर साढ़े सात इंच तक की पट्टी लगानी है। अभी जो हमने गले की लंबाई के लिए निशान लगाया है वहाँ हमें इस तरह से वी शेप ड्रॉ करना है और वहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगाते हुए एक लाइन ड्रॉ करनी है। जहाँ तक हमने पट्टी के लिए निशान लगाया है वहाँ तक हमें आधा इंच पर निशान लगाते हुए इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेनी है। हल्का सा ऊपर से हमें राउंड शेप देना है। अभी हमें इसकी cutting कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने cutting कर ली है और ये नेक हमारा कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अभी हमें ये बुकरम कट करनी है। तो इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने एक इंच की ही रखी है, हमें एक इंच से ज़्यादा पट्टी नहीं लगानी है। और इसकी जो लंबाई है वो हमें चौवालीस या पैंतालीस इंच की रखनी है। उसके बाद मैंने ये फैब्रिक की पट्टी कट की हुई है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने चार इंच की रखी है और इसकी लंबाई हमें उतनी ही लेनी है जितनी हमारी बुकरम की लंबाई है। अभी आधा इंच छोड़ते हुए हमें इस बुकरम को इस पट्टी के ऊपर इस तरह से चिपका देना है प्रेस की मदद से। तो देखिए मैंने पट्टी को इस तरह से चिपका दिया है, आधा इंच हमें छोड़ देना है। उसके बाद हमें पट्टी को इस तरह से फोल्ड कर लेना है, यानी कि डबल फोल्ड कर लेना है। उसके बाद जहाँ तक हमारी बुकरम की चौड़ाई है वहाँ पर हमें सिलाई लगा देनी है। पूरी पट्टी में जितनी भी हमारी बुकरम की चौड़ाई है उतनी ही हमें इसमें सिलाई लगानी है, उससे आगे हमें सिलाई नहीं लगानी है। इस तरह से पूरी पट्टी में हम सिलाई लगा देंगे। देखिए मैंने पट्टी में सिलाई लगा दी है। अभी इसके आगे जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है तो हमें आधा इंच फैब्रिक ही एक्स्ट्रा रहने देना है। पट्टी हमारी एक इंच की है तो आधा इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा रहने देते हुए हमें बाकी का फैब्रिक कट कर लेना है। मैंने फैब्रिक कट कर लिया है। अभी पहले जो हमारी कुर्ती है उसके हम शोल्डर जॉइंट कर लेंगे। तो पीछे वाला गला मैंने कट नहीं किया हुआ है, सिर्फ आगे का ही गला मैंने कट किया हुआ है।
तो बैक पार्ट को हमें सीधा रखना है और फ्रंट पार्ट को उसके ऊपर उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लिए हैं और पीछे का फैब्रिक इस तरह से हमारा फोल्ड हो जाएगा पट्टी लगाने के बाद। अभी हम इसके ऊपर पहले लेस अटैच करेंगे। तो इस तरह से मैंने ये वाइट कलर की लेस ली हुई है। आप अपनी पसंद से कोई भी लेस इसमें अटैच कर सकते हैं। अभी जहाँ तक हमने ये कट लगाया है उससे एक इंच नीचे तक हमें लेस को इस तरह से रखना है और जैसे भी हमारा गले का शेप है बिल्कुल उसी शेप में हमें इस लेस में सिलाई लगा देनी है। तो आप चाहे तो पहले लेस पर पिंस भी लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने लेस पर पिंस लगा कर रखी है। अभी इस लेस पर हमें सिलाई लगा देनी है। तो जैसे भी शेप का हमारा गला है बिल्कुल उसी शेप में हमें लेस को सीधी साइड से ही रखते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने सिलाई लगा दी है। अभी जहाँ तक हमारा वी शेप है वहाँ पर हमें एक छोटा सा कट लगा देना है। दोनों साइड पर हम एक छोटा सा कट लगा देंगे जहाँ तक हमारा वी शेप है वहीं पर। उसके बाद ये जो हमने कॉलर के लिए पट्टी रेडी की हुई है उसे हमें इस लेस के ऊपर ही रखना है और जहाँ तक हमारी बुकरम है यानी कि जहाँ तक हमने सिलाई लगाई हुई है बिल्कुल वहीं तक हमें इसमें सिलाई लगानी है, उससे आगे सिलाई नहीं लगानी है। तो सिलाई के ऊपर ही हम सिलाई लगाएंगे। तो मैंने इस पट्टी को भी पिन से सिक्योर किया हुआ है ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। इस तरह से हमें पूरी पट्टी में सिलाई लगा देनी है। तो लेस के ऊपर ही हमें पट्टी को रखना है। तो देखिए मैंने सिलाई लगा दी है और नीचे से थोड़ी सी पट्टी को मैंने खुला रखा है क्योंकि हम इसे फोल्ड भी करेंगे। उसके बाद जहाँ पर नीचे हमने कट लगाया है वहाँ पर दोनों साइड पर हमें एक छोटा सा कट लगा देना है ताकि ये फैब्रिक हमारा आसानी से अंदर की तरफ मुड़ जाए। इस तरह से दोनों साइड पर हमें कट लगा देना है। उसके बाद इस फैब्रिक को हल्का सा इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद ये जो हमारी पट्टी है उसे हमें इस तरह से सीधी साइड पर पलटना है एक पट्टी को। उसके बाद हमें इसके बिल्कुल किनारे पर एक सिलाई लगा देनी है। तो ये लेस हमारी अच्छे से एडजस्ट हो जाएगी। तो पहले जहाँ पर हमारा वी शेप है वहाँ पर हमें दोनों साइड पर एक छोटा सा कट लगा देना है ताकि ये हमारा वी शेप अच्छे से मुड़ जाए। तो दोनों साइड पर हमें वी शेप पर छोटा सा कट लगा देना है। उसके बाद जो लेस है उसे इस तरह से बिल्कुल किनारे पर हमें इसमें सिलाई लगानी है पूरे ही कॉलर में। तो ये लेस हमारी अच्छे से एडजस्ट हो जाएगी। तो देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अभी ये जो हमारी पट्टी है उसे हमें इस तरह से एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करना है और नीचे जो आधा इंच तक फैब्रिक हमने खुला छोड़ा था उसे हमें इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। उसके बाद जहाँ तक भी आपको पट्टी खुली रखनी है वहाँ तक आप सिलाई लगा सकते हैं या फिर आप पूरी पट्टी को भी खुला छोड़कर इसके ऊपर हुक्स एंड आइस लगा सकते हैं या फिर बटन्स या फिर बटन हॉल भी बना सकते हैं।
तो मैं जहाँ पर हमने वी शेप बनाया है उसके नीचे एक इंच खुला छोड़ दूंगी और नीचे से छः इंच तक मैं इसमें सिलाई लगा दूंगी, यानी कि इसे बंद कर दूंगी नीचे से ऊपर को छः इंच तक। तो हमें छः इंच तक इस तरह से निशान लगा देना है और पट्टी को हमें इस तरह से एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करना है और नीचे वाला फैब्रिक अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है और इस तरह से हमें इसमें सिलाई लगा देनी है और इसे फिक्स कर लेना है। और ऊपर से इस तरह से हमारा थोड़ा सा भाग खुला रहेगा तो वहाँ पर हम हुक्स एंड आइज बना लेंगे। तो इस तरह से हमारे कॉलर नेक बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बन जाता है। तो देखिए नीचे का जो फैब्रिक है उसे हमें इस तरह से अंदर की तरफ आधा इंच तक फोल्ड करना है। अच्छे से हम इसे आधा इंच तक अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। देखिए जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है और पट्टी को एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करते हुए जहाँ तक भी हमने निशान लगाया है वहाँ तक हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है दोनों ही साइड से। आप चाहे तो यहाँ पर कोई भी डेकोरेटिव बटन्स भी लगा सकते हैं। अभी ऊपर जहाँ तक हमने इसे खुला रखा है वहाँ पर हम एक हुक्स एंड आइस लगा लेंगे ताकि हमें पहनने में आसानी हो। आप चाहे तो कोई डेकोरेटिव बटन्स भी यहाँ पर लगा सकते हैं। और इसी के साथ ये हमारा वी शेप ओवरलैप नेक बनकर रेडी हो चुका है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.